हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। इतना खूबसूरत मौसम है, हमारे यहाँ बहुत तेज़ बारिश हो रही है। देखिए, मैंने बिना छतरी का ही बारिश का फ़ायदा उठा रही हूँ। पॉट में पानी भर गए, उसको भी निकाल रही हूँ और बहुत सारे कटिंग भी लगाऊँगी। आप लोग भी इस खूबसूरत मौसम का फ़ायदा उठाइए। अभी बारिश का मौसम सब जगह चल रहा है, इस ढेरों सारे कटिंग तैयार कर सकते हैं आप लोग भी। आज की वीडियो में बताऊँगी कौन कौन से प्लांट की कटिंग लगानी चाहिए, मैं भी लगाऊँगी। चलिए नज़दीक से आप लोग को दिखाती हूँ कौन कौन से प्लांट की कटिंग आप लोग लगाए और ढेरों सारे प्लांट बनाए। यहाँ से शुरू करती हूँ। ये देखिए, फर्स्ट में आप लगाइए डबल चांदनी या सिंगल चांदनी पेटल प्लांट। आप कटिंग इस समय लगाएँगे तो बहुत ही आसानी से लग जाएँगे। देखिए मेरे सिंगल पेटल वाले चांदनी का प्लांट है, सब पिछले सीजन में मैंने लगाई थी, बहुत सारे मेरे हो गए हैं। डबल चांदनी वाले भी मैंने लगाई हैं, चांदनी का डबल पेटल वाले भी वो भी लग गए हैं। और अगला प्लांट है जैसे ये अपराजिता का है, इसका भी आप मोटा कटिंग लीजिए और लगा लीजिए। अगर सीड्स आपके पास नहीं हो तो इसका भी कटिंग अभी इस मौसम में लग जाएँगे। अगला प्लांट है ये ट्रेंगल हार्ट, ट्रेंगल हार्ट को भी लगाइए, बहुत आसानी से लग जाते हैं। छोटा से छोटा कटिंग लगाएँगे तो लग जाती है। ये हैंगिंग पॉट में लगे हुए और कितना खूबसूरत लग रहा है। अगर कटिंग लगाएँगे तो उसमें ज़्यादा पानी नहीं दीजिए और इस मौसम में लगाएँगे भी तो ये चल जाएँगे। छोटा छोटा पॉट में लगाइए, कहीं मल्चिंग के लिए भी लगा देते हैं कटिंग तो आसानी से लग जाता है, इसको भी लगाइए। अगला प्लांट है स्वीट पोटैटो, इसमें भी तीन चार कलर का आता है, पर्पल कलर मेरे पास है, इसका भी कटिंग पानी में भी लगाएँगे तो अच्छे से ग्रो हो जाते हैं और मिट्टी में भी इसको भी लगा सकते हैं। अगला प्लांट है छोटा वाला टट्टन वाइन, इसका कटिंग कहीं भी गिर जाता है, कोई भी पॉट में अपना आप ही उगाते हैं, इतना आसानी से कटिंग लग जाता है। जैसे इतना छोटा सा कटिंग लीजिए और देखिए कोई भी मिट्टी में इस तरह आप दबाएँगे भी नहीं, इस तरह गिरा भी देंगे तो ये लग जाती है। इसका भी कटिंग आप लगाइए, अच्छे से लग जाएँगे। और ये पर्पल हार्ट है, पर्पल हार्ट आप जितने सारे देख रहे हैं सब कटिंग से तैयार हुआ हुआ है। मैं पहले से ही कटिंग से तैयार की हूँ, इसका भी कटिंग आसानी से लग जाती है और इसको भी लगाइए। अगला प्लांट है डेविल प्लांट, ये बहुत ही खूबसूरत इंडोर भी चल जाते हैं प्लांट, इसको भी लगा सकते हैं। और इस तरह पिंचिंग करने से ये घना और बुशी हो जाता है, इसका भी अभी कटिंग लगाएँगे तो आसानी से लग जाते हैं। बारिश का फ़ायदा उठाइए। और अगला प्लांट है रियो का, देखिए इतने बारिश हो रहा है, इस बारिश से सब प्लांट सब इस तरह गिर गए हैं, पॉट में पानी भर गया था। रियो का भी कटिंग आसानी से लग जाता है, ये बहुत बड़ा बड़ा इसमें हो गया था। ये सब वेस्ट मटेरियल तेल के कैन में लगे हुए हैं, वेस्ट मटेरियल में बड़ा बड़ा हो गया है, सब बारिश के पानी से इस तरह लटक गया है, सब पॉट में पानी भर गया था। इसका भी कटिंग लगाइए। और अगला प्लांट है ये अजवाइन, अजवाइन भी बहुत खूबसूरत प्लांट होता है और इसमें खुशबू देता है।
इसका भी कटिंग इस तरह छोटा सा भी कटिंग लग जाती है इसकी। इस मौसम में इसका भी कटिंग लगाइए, आसानी से लग जाता है। बहुत ही खूबसूरत ये प्लांट होता है, इसको भी लगाइए बारिश का फ़ायदा उठाकर। अगला प्लांट है कनेर का। कनेर का भी प्लांट आप इस मौसम में लगाइए। ये रोड साइड में आपको फ्री में मिल जाता है। रोड साइड से ही मैं लगाई हूँ और इतना बड़ा हो गया है। इस पर मैंने वीडियो भी बनाया था, बहुत बड़ा ये प्लांट हो गया है। रोड साइड में बहुत तरह के ये प्लांट मिलते हैं, बहुत सारे कलर में, yellow, red, white, pink colour. वहाँ से फ्री के प्लांट लाएँगे कटिंग और लगा सकते हैं। अगला प्लांट है टिकोमा। टिकोमा भी बहुत खूबसूरत फ्लावर्स खिलता है, येलो कलर, ये ऑरेंज कलर का है। ये भी बहुत खूबसूरत प्लांट होता है। इसका भी इस तरह छोटा सा भी कटिंग अभी बारिश का मौसम में लगाएँगे तो ये लग जाएगी। और जो बड़ा वाला येलो कलर का टिकोमा होता है तो आपको रोड साइड में मिल जाता है, उसका भी कटिंग आप लाकर अभी लगा सकते हैं। अगला प्लांट है जेड प्लांट। जेड प्लांट हम जब भी प्रूनिंग करते हैं उसको फेंकना नहीं चाहिए, उस सब कटिंग को लगा लिया करिए। ये सब प्रूनिंग किया हुआ कटिंग मैं लगाई हूँ। अभी बारिश के मौसम में इसको भी लगाएँगे तो अच्छे से चल जाएँगे। देखिए छोटा सा भी ये कटिंग लगाएँगे तो चल जाएँगे, लेकिन कटिंग लगाने के बाद पानी ज़्यादा नहीं देंगे, नहीं तो गल जाएँगे। लेकिन बारिश में लगाइए, बहुत जल्दी रूट्स आ जाती है जेड प्लांट में। अगला प्लांट है ये मैक्सन पिटूनिया है। ये सीजनल पिटूनिया नहीं है, हमें ये परमानेंट है। ये देखिए कितना खूबसूरत इसमें पर्पल कलर का फ्लावर्स खिला हुआ है। इसका सीड्स भी बनता है और कटिंग भी लग जाता है। इसका नोड्स मनी प्लांट के जैसे देखिए डाल समय बने हुए रहते हैं इसके, वहीं से कटिंग करके लगाएँगे तो ये लग जाएगी। सब बारिश के पानी से देखिए भीग गए हैं और ये सीजनल प्लांट है। देखिए इसको भी आप लगा सकते हैं। अभी कटिंग इसका छोटा से छोटा कटिंग लगाइए और ढेरों सारे फूल पाइए, बहुत खूबसूरत फूल खिलते हैं इसमें। देखिए सब बारिश के पानी से सारे फ्लावर्स भीग गए हैं, सब पॉट में पानी भर गया था। मैं बारिश में ही भीग भीग कर पानी भी निकाल रही हूँ और कटिंग भी लगा रही हूँ। मेरे पास इतने कटिंग तैयार हो गए हैं, आप लोग भी बारिश का फ़ायदा उठाइए। अगला प्लांट है यूफोरमिलिया, इसका भी कटिंग लगाइए। और ये बिनका है, बिनका भी कटिंग लगा सकते हैं। ऐसे तो सीड से ढेरों सारे प्लांट बनते रहते हैं, लेकिन बारिश के मौसम में इसका भी कटिंग लगा सकते हैं। बिनका का यूफोरमिलिया है, इसका भी। ये अगला प्लांट है, देखिए रेन लिली मेरे खिलने लगे, अभी एक फ्लावर्स आया है, बल्ब से तैयार होता है, ये बारिश में ही खिलता है। मेरे ढेरों सारे पॉट में लगे हुए हैं, लेकिन अभी खिलना शुरू नहीं हुआ है। अभी इसमें आज देख रही हूँ एक फ्लावर्स खिल गए हैं वाइट कलर का। ये अगला प्लांट है चंपा का। चंपा का मेरे पास मदर प्लांट बहुत बड़ा हो गया है, लेकिन वाइट खिलता है। ये मैंने कटिंग लगाई हूँ, ये विंटर में मैंने कटिंग लगाया था, देखिए इतना बड़ा हो गया है। इसमें येलो कलर का खिलता है, इसका भी कटिंग अभी लगाइए, बारिश के मौसम में अच्छे से लग जाएँगे। ये देखिए मेरे बड़ा प्लांट है, मदर प्लांट है, बहुत बड़ा हो गया है, इसमें वाइट कलर का खिलता है, कटिंग से आसानी से लग जाता है, नर्सरी से लाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगा इस सब प्लांट को। अगला प्लांट है टट्टन वाइन। टट्टन वाइन तो जहाँ गिरते हैं वहीं ये प्लांट अपने आप ग्रो हो जाते हैं और फैलते रहते हैं। देखिए इस तरह अभी बारिश के मौसम में बहुत सारे इधर देखिए रूट्स इसी तरह बने रहते हैं। ये हवा में लटकते रहता है और रूट्स बनते रहता है। इस तरह टूट गया है, इसको कहीं भी रख दूँगी, लग जाएँगे। अगला प्लांट है मनी प्लांट। कोई भी मनी प्लांट हो, नियॉन पोथोज हो, नॉर्मल वाले, इसका भी कटिंग लगाइए। अगर कटिंग लगाना हो तो आप रेत में लगाइए। देखिए छोटा सा पॉट में लगा हुआ है और कितना ही बढ़ गया। रेत में लगाने से बहुत जल्दी ये ग्रो हो जाते हैं, रूट्स बन जाते हैं। मिट्टी में लगाने से गलने लगता है, इसीलिए जब भी लगाइए रेत में लगाइए और इसको पानी में भी लगा सकते हैं, बहुत आसानी से लग जाता है। और ये अगला प्लांट है सिंघोनियम। सिंघोनियम को भी अभी कटिंग से लगाइए, नीचे से ही ये ब्रांच निकलते रहता है, इसका कटिंग लगाइए। अगला प्लांट है सॉन्ग ऑफ इंडिया, इसको भी अभी बारिश के मौसम में लगाएँगे तो ढेरों सारे प्लांट बन जाएँगे। देखिए यहाँ से कटिंग भी करते रहेंगे तो प्रूनिंग भी तो ये घना भी हो जाएगा और कटिंग भी तैयार हो जाएँगे। इस तरह छोटा सा कटिंग लगाइए। मैंने लगाया था माँ एक हफ्ते पहले, उसमें रूट्स आ गई है और अच्छे से ग्रो भी हो गया है। देखिए एक हफ्ता पहले मैंने इस इसी में से कटिंग लगा इसी तरह रख दिया इसी पॉट में, और देखिए कितना रूट्स भी आ गया है। अभी रिपोर्ट नहीं की हूँ, रिपोर्ट कर दूँगी। अभी बारिश बहुत हमारे यहाँ हो रही है, तीन चार दिन से लगातार हो रही है, तो बहुत तेज़ बारिश हो रही है। इसका भी कटिंग लगाइए। ये नॉर्मल मनी प्लांट है, इसको मैं पानी में भी लगाई हूँ। इसका भी कटिंग आप लगाकर ढेरों सारे प्लांट बना सकते हैं, क्योंकि रेत में लगाइए, कोकोपीट में लगाइए इसकी कटिंग। बारिश का मौसम इतने आसानी से लग जाता है। देखिए पानी में भी कटिंग करके लगाकर आप डेकोर कर सकते हैं। देखिए पानी में इतने सारे मैं कटिंग लगाई हूँ और कितना रूट्स आ गया है। इसमें दो तरह का मनी प्लांट लगाई हूँ, नियन पोथोज और नॉर्मल वाले। और ये है अगला प्लांट क्रोटन। क्रोटन के कटिंग जब भी लगाए आप, इसको भी रेत में लगाएँगे तो जल्दी ग्रो हो जाएँगे। ये देखिए दूसरा वाला क्रोटन है, इसका पत्ते थोड़े बड़े बड़े होते हैं। इसका कटिंग लगाई हूँ मैं। देखिए इसमें थोड़ा मोटा कटिंग लगाई हूँ, इसको भी अभी बारिश के मौसम में लगा सकते हैं। अगला प्लांट है ये लेडियम प्लांट है, इसका भी कटिंग लगता है, लेकिन नीचे से आप निकालेंगे, डिवाइड करेंगे तो इसका भी कटिंग लग जाती है। अगला प्लांट है रबर प्लांट। रबर प्लांट मेरे पास तीन चार प्लांट हो गए हैं, सब कटिंग से मैं तैयार की हूँ, नर्सरी से नहीं लाई हूँ। ये देखिए यहाँ भी एक कटिंग लगे हुए हैं। अभी बारिश के मौसम में इसको कटिंग लगाएँगे तो अच्छे से ग्रो हो जाएँगे। और अगला प्लांट है ड्रेसेनिया, चाहे आप ग्रीन लीव्स वाले हो या इस तरह का रेड लीव्स वाले, दोनों कटिंग लगाएँगे तो अच्छे से अभी बारिश का मौसम में ये चल जाएँगे। सब मेरे प्लांट नीचे रखा हुआ है, इसीलिए इस पर पानी नहीं बारिश का पड़ा हुआ है। अगला प्लांट है ये हरिया प्लांट है ये, इसका भी कटिंग अभी लगाएँगे बारिश में तो अच्छे से लग जाएँगे। इसको भी रेत में लगाइए, ये कटिंग से मेरा तैयार हुआ ये प्लांट है, इसको भी लगा सकते हैं। अगला प्लांट है ये डेफन बचिया, इसका छोटा सा भी आप कटिंग लगाएँगे तो अच्छे से ग्रो हो जाएगा, लेकिन इसमें ज़्यादा पानी नहीं पड़ना चाहिए। कटिंग लगा कर इसको छोड़ दीजिए, जब तक सूखे नहीं पानी नहीं दीजिए। अगला प्लांट है स्नेक प्लांट। स्नेक प्लांट तो इतने हो गए हैं मेरे पास, इसका ढेरों सारे आप कटिंग अभी तैयार कर सकते हैं। ऑक्सीजन वाले प्लांट है, इसको आप ज़रूर लगाएँ, इसको कटिंग से तैयार करिए। नीचे डिवाइड से भी हो जाते हैं, लेकिन इसके पत्ते इस तरह का आप कटिंग करके छोटे छोटे टुकड़े में लगा देंगे तो अच्छे से वहीं से प्लांट बनते रहते हैं, ग्रो हो जाएँगे बारिश के मौसम में। देखिए मैंने टूट गया था ये प्लांट, देखिए। और यहाँ इसी तरह मैंने मिट्टी में दबा दिया और यहाँ देखिए दो बेबी प्लांट इससे बन गए हैं। इस तरह स्नेक प्लांट बहुत अच्छे से ग्रो हो जाएँगे। अगला प्लांट है ये कोलियस। कोलियस को भी आप इस समय में कटिंग से ढेरों सारे प्लांट बनाइए, रंग बिरंगे लीव्स वाले, कलरफुल। कोई भी आपके पास कोलियस प्लांट हो या नहीं हो तो अगल बगल कहीं से भी मिल जाएँगे। तो इस तरह आप कटिंग लगाकर ढेरों सारे प्लांट बनाइए बारिश का मौसम में। ये देखिए मैंने इतने सारे कटिंग लगाकर तैयार कर लिया है। अगला प्लांट है बोगनबेला। बोगनबेला आपको नर्सरी से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। ये रोड साइड में इतने सारे ये प्लांट लगे हुए रहते हैं, सब कलर में मिल जाते हैं। मैं भी ये रोड साइड से ही कटिंग लाकर तैयार की हूँ। इस तरह इसका भी कटिंग लगाइए बारिश के मौसम में। अगला प्लांट है गुलहर। कोई भी गुलहर हो, देसी हो, हाइब्रिड हो, इसका भी अभी कटिंग लगाइए, बारिश में बहुत अच्छे से ग्रो हो जाते हैं। देखिए मेरे ये वाला गुलहर में दो कलर का अभी खिले हुए इसका भी कटिंग लगाइए। अगला प्लांट है अलमंडा। इसका भी कटिंग बारिश के मौसम में लगाएँगे तो अच्छे से लग जाएगा। ये दो कलर में ये अलमंडा होता है, एक रेड कलर और ये येलो कलर। दोनों कलर कोई भी कलर का आपको मिल जाए, इसका भी कटिंग लगाकर ढेरों सारे प्लांट बनाइए। अगला प्लांट है गुलाब का। अब गुलाब का भी इस मौसम में कटिंग लगाएँगे तो अच्छे से ग्रो हो जाएँगे। एक तो विंटर में हम लोग इसका कटिंग लगाते हैं और बारिश के मौसम में इसका भी कटिंग लगाकर ढेरों सारे गुलाब का प्लांट बना सकते हैं। कैसा लगा मेरा वीडियो? अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करिएगा फ्रेंड, सब्सक्राइब करिएगा। अभी का मौसम में ढेरों सारे प्लांट लगाकर आप लोग तैयार कर सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत मौसम चल रहा है। Thank you.